दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप WhatsApp business app par lock kaise लगा सकते हैं ताकि जब इसमें आप password डालें तभी आपका जो है whatsapp business app खुले। अभी इस पर कोई भी password नहीं लगा है, आप देख सकते हैं ऐसे ही खुल गया। तो इस पर lock लगाने के लिए आपको करना क्या है, आप दो तरीके से लगा सकते हैं, हम आपको दोनों तरीके बता देते हैं। पहला तरीका क्या है, आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में और सेटिंग्स में जाने पर आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो आपको एक नया इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पे आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखेगा ऐप lock का, आप इस पर क्लिक करिए। ऐप lock पे क्लिक करते ही आपसे पूछेगा ऐप lock का password, तो आपने जो भी ऐप lock का password अपने डाल रखा हो वो आपको यहाँ पे डाल देना है और password डालते ही आपके सामने आएगा इस टाइप का इंटरफेस। अगर आपने अभी तक ऐप lock यूज़ ही नहीं किया है, password भी नहीं सेटअप किया है, तो आपसे हो सकता है वहीं पर आपको जो है password सेटअप करने को पूछे, जो कि आप इजीली कर सकते हैं। उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करके whatsapp business ढूंढ लेना है कहाँ पे है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यही ऊपर रहा, तो आप ढूंढ लीजिए या फिर आप ऊपर लिख करके भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करके इसका ऐप lock इनेबल कर देना है। जैसे ही आप ऐप lock इनेबल करेंगे उसके बाद आपके whatsapp business पे ऐप lock जो है वो लग जाएगा। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे दिखाते हैं, यहाँ पे हमसे मांग रहा है password और जब हमने password डाला तभी खुला। आपको वहाँ पे हो सकता है ब्लैक स्क्रीन दिख रही हो, ओके। तो अब दूसरा तरीका क्या है इस पर lock लगाने के लिए, हम यहाँ से पहले हटा देते हैं ये वाला lock, ओके। और ठीक है, यहाँ पे दूसरा तरीका क्या है, आप अपना WhatsApp business app open करिए और साइड में थ्री डॉट्स पे क्लिक करिए। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको अकाउंट्स पर क्लिक करना है और अकाउंट्स पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और सबसे नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक fingerprint lock का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको इनेबल कर देना है, लेकिन आपको ध्यान रखना है आपके फ़ोन में fingerprint लगी होनी चाहिए, ठीक है। अगर fingerprint एडेड नहीं है तो आपसे यहाँ पे ऐड करने को कहेगा और ये इनेबल नहीं होगा। मेरे में ऑलरेडी एडेड है तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पे हमसे कह रहा है कंफर्म fingerprint. हम जैसे ही fingerprint कंफर्म करेंगे ये यहाँ पे lock लग जाएगा। आप इसको कर सकते हैं ऑटोमेटिकली lock कब हो, इमीडिएटली, आफ्टर वन मिनट या फिर ये सब, ठीक है। तो ये आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिए और उसके बाद इसमें ये दूसरे तरीके से भी आप lock लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने इस पर क्लिक किया, fingerprint जब हम टच करेंगे तभी यहाँ पे खुलेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।